जय जगतानी। Beauty with Astrology के फाउंडर मैं kaamini khanna आप सभी समझदार श्रोताओं के साथ एक बार फिर एक चर्चा का विषय लेकर हाजिर हूँ। गुरु पूर्वाभाद्रपदा नक्षत्र में प्रवेश कर रहे हैं आज 2 मार्च 2022 को, जहां पर वो विचरेंगे 28 अप्रैल 2022 तक। चर्चा को आगे बढ़ाऊं इससे पहले आप सबसे नम्र निवेदन कर दूं कि सब्सक्राइब कीजिए मेरा ये YouTube channel YouTube slash beauty with astrology. जब आप सब्सक्राइब करेंगे तो पॉपअप होकर ऊपर बेल बटन आएगा और उसे क्लिक करते ही मेरे चैनल की सभी जानकारियाँ आप तक सबसे पहले पहुंचती रहेंगी। मैं जो राशिफल बताती हूँ वो लग्न के अनुसार है और जिन लोगों को कंसल्टेंसी चाहिए उन लोगों के लिए WhatsApp नंबर मैंने दिया हुआ है। आइए चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। जब सूर्य पूर्वाभाद्रपदा नक्षत्र में प्रवेश कर गए तब मैंने आपको एक विस्तृत वर्णन दिया था सूर्य का पूर्वाभाद्रपदा नक्षत्र में प्रवेश करने से क्या असर होगा, और वो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे देती हूँ क्योंकि मैंने उसमें पूर्वाभाद्रपदा नक्षत्र के लक्षण बताए हैं और आपको बताया है कि कैसे पूर्वाभाद्रपदा नक्षत्र, जिसका अधिपति स्वामी गुरु है, अपने आप में इंसान को परोपकारी, महान दाता और हर बंदे का ध्यान रखने वाला, देवत्व जिसके गुण है, ऐसा होता है। गुरु अपने ही नक्षत्र में प्रवेश कर रहे हैं, पूर्वाभाद्रपदा नक्षत्र में, और वहां पर वो विराजमान रहेंगे 28 अप्रैल तक। तो समझ लीजिए कि लगभग ये 2 महीने का पीरियड जिन लोगों के लिए गुरु कारक है, जिन लोगों के लिए गुरु काम दे रहा है अच्छे, उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ रहेगा। और जिन लोगों के लिए कारक नहीं भी है और जिन लोगों को अगर त्रास दे रहा है गुरु, उन लोगों को थोड़ी सावधानी बरतनी पड़ेगी क्योंकि यहाँ पर गुरु बली होने जा रहे हैं। अब बात ये भी देखने वाली होती है कि गुरु मृत अवस्था में है, बाल अवस्था में है, युवा अवस्था में है आपकी कुंडली में, या गुरु जो है वो अस्त है आपकी कुंडली में। गुरु आपकी कुंडली में किस ग्रह के साथ बैठे हैं, किस ग्रह की उन पर दृष्टि है, उनका बल कितना है, ये सब देखने के बाद ही डिसाइड किया जाएगा कि पूर्वाभाद्रपदा नक्षत्र में प्रवेश करने वाले गुरु आपको कैसा फल देंगे। लेकिन फिलहाल मैं आपको मोटा-मोटा बताने जा रही हूँ असर गुरु का पूर्वाभाद्रपदा नक्षत्र में जाने का असर मेष से लेकर मीन राशि वालों पर क्या पड़ेगा। मेष राशि, मेष राशि के लिए गुरु का पूर्वाभाद्रपदा नक्षत्र में जाना यानी कि कुंभ में गुरु आजकल विराजमान है। अचानक से भाग्य में वृद्धि, पैसों का आना, काम का बढ़ना, और हो सकता है ऐसा भी कि आपके विदेश रिलेटेड काम हो जाएं, उन पर खर्च तो होगा लेकिन आपके काम बनते नजर आते हैं। वीज़ा वगैरह लगने की बातें होंगी तो हो जाएंगी। आपके अगर प्रेम प्रसंग है तो उनमें अगर आपकी मनमुटाव थे तो वो ख़त्म होंगे, आपका ज़्यादा समय उन पर बीत सकता है। आप अगर विदेश में कोई कामकाज करना चाहते हैं तो हो सकता है विद इन इंडिया अगर आप यात्रा पे जाना चाहते हैं तो यात्रा ऐसी जिसमें आपको साथ साथ में धार्मिक यात्रा भी हो जाए और काम भी हो जाए, ऐसी होंगी। और आपके बड़े भाई बहनों का साथ मिलना, आपके कुछ ऐसे काम होना जिसमें आपके सात्विक काम शामिल हो। तो चलिए कमर कस लीजिए, आपके काम होने वाले हैं, पैसा आने वाला है। पैतृक संपत्ति से रिलेटेड विवाद और कोर्ट केसेस में आपको अच्छी खबरें मिलेंगी। वृषभ राशि, गुरु कुंभ राशि में पूर्वाभाद्रपद नक्षत्र में प्रवेश कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि आपकी तबीयत जो है उसको और भी संभालना है आपको, कार्य करते हुए अपनी आपकी तबीयत ना खराब हो, इसलिए आप ओम महालक्ष्मी नमः के जाप जुबान पर और मन में रख लीजिए। आपको धन देगा ये प्रचुर मात्रा में, पैतृक संपत्ति से रिलेटेड विवाद या कोर्ट केसेस में भी काफ़ी आराम देगा और आपका काम तो बढ़ाएगा, लेकिन इतना ज़्यादा थकना आपको रास ना आएगा और हो सकता है कि तबीयत ख़राब हो। डायबिटीज़ से पीड़ित लोग अपनी तबीयत का विशेष ध्यान रखें, शुगर का ध्यान रखें, मोटापे से पीड़ित लोग अपना ध्यान रखें और अपने साथ साथ ये भी देख लें कि आपके कार्यस्थल पर आपको बहुत ज़्यादा देर तक काम करके बीमार नहीं होना है। बड़े भाई बहनों से आपको मिलेगा सपोर्ट और काफ़ी सारा धन आ सकता है। मिथुन राशि, आपके विवाहित जीवन से फुल सपोर्ट, आपके पिता से फुल सपोर्ट, आपके कुछ ऐसे काम अगर आप कोई धार्मिक कार्य में हैं, जैसे हम astrology वगैरह करते हैं, ऐसे सब कार्य वालों को बहुत ज़्यादा इंक्रीमेंट, आगे बढ़ना, ये सब हो सकता है। अगर आप कोई शिक्षक हैं, अध्यापक हैं, तब भी आगे बढ़ सकते हैं। ज्ञानी हैं, कोई लेक्चर देने वाले हैं, कोई ज्ञान देने वाले लोग हैं, तो भी आपका काम बहुत आगे बढ़ सकता है। विवाहित जीवन का सपोर्ट है, आपको सपोर्ट है अपने व्यावसायिक पार्टनर का भी, इमेज बहुत अच्छी हो जाएगी और आपका काम आगे बढ़ेगा। कर्क राशि, आपके लिए अब देखिए कि विरोधी आपके शांत हो जाएंगे, कामकाज में बढ़ोतरी, नए नए ऑफर्स और तबीयत जो ख़राब थी आपकी या वीकनेस थी तो उससे आपको निजात मिलेगी। आप एक बार ध्यान रखिएगा कि पेट से रिलेटेड समस्याएं बस बढ़े नहीं और उसमें आपको डायग्नोज मिल जाएगा, उससे आप खुश रहेंगे कि ये डायग्नोज अब मिल गया है। और व्यावसायिक पार्टनर के हिसाब से भी अगर बात करूं तो उनसे भी सपोर्ट है, विवाहित जीवन के पार्टनर से भी सपोर्ट है। तो आपकी उनके साथ कोई समस्याएं थी तो वो जटिल समस्याएं निपटती हुई नजर आती हैं मुझे। सिंह राशि, आपके बच्चों से आपको काफ़ी खुशी मिलने की संभावना है, आपकी तबीयत ठीक होने की संभावना है। अगर आप अपने बच्चों को अध्ययन पढ़ाई, अपनी अध्ययन पढ़ाई के लिए आगे लेके जाना चाहते हैं तो आपका काम हो जाएगा। आपके विवाहित जीवन में काफ़ी सौहार्द रहेगा, व्यावसायिक पार्टनर के साथ भी खूब चलेगी, व्यवसाय को आगे बढ़ा सकते हैं और आपकी पब्लिक इमेज अच्छी हो सकती है। कन्या राशि, आपके लिए गुरु के पूर्वाभाद्रपद नक्षत्र में प्रवेश करने से आपके लोन्स लेने देने से रिलेटेड जितने काम थे वो भाग दौड़ के बाद बनेंगे।
अब यहाँ पर थोड़ा क्वेश्चन मार्क है कि आपको विवाहित जीवन का कम सपोर्ट है इन दिनों, तो वो मिलना शुरू हो सकता है। व्यावसायिक पार्टनर के साथ भी सपोर्ट मिल सकता है। माता पक्ष की तबीयत संभालें, लेकिन इन दिनों आपको उनका डायग्नोज मिल जाएगा कि क्या करना है। अपने हेल्पर्स और अपने वाहन दोनों का ख्याल रखिएगा। घर के सुखों का ध्यान रखिएगा, किसी भी प्रकार से बेचैनी नहीं होनी चाहिए। वैसे गुरु आपके लिए बहुत ज़्यादा कारक नहीं है। तुला राशि, आपके लिए पराक्रम भाव का और षष्ठ भाव का स्वामी है गुरु, और वो पंचम में जाकर पूर्वाभाद्रपदा में जाता है। तो आपका अध्ययन पढ़ाई का बढ़ना, आपकी यात्राओं में यश मिलना, बुद्धिमत्ता से आपके बच्चों से सपोर्ट मिलना, आपके लोन्स वगैरह क्लियर होना, ये सब आप सोचेंगे भी और करेंगे भी और अपना अध्ययन पढ़ाई भी बढ़ाएंगे। तबीयत के लिए मैं आपसे अगर कहूँ तो आपको तबीयत थोड़ी संभालनी पड़ेगी। विशेषकर ओम महालक्ष्मी नमः के जाप करें तो आपको कोई तकलीफ नहीं होगी और आपके बच्चों से आपको खूब सपोर्ट मिलेगा। अगर वो आपके साथ बिजनेस में है, लोन्स लेना देना है तो वो भी हो सकता है। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि के लिए परिवार से सहयोग, रेनोवेशन वगैरह के काम में संपन्नता। आप अगर वाहन लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। आपके माता पक्ष से खूब सहयोग, बुद्धिमानी से अब आप काम करेंगे अपने घर बार का भी, अपने सुखों के लिए, अपने कुछ ऐसे जैसे प्रॉपर्टी होती है उसको बढ़ाने के लिए, पैसा बढ़ाने के लिए आपकी बुद्धिमत्ता काम आएगी। आपकी पढ़ाई, आपकी जो भी सोच है वो काम आएगी। परिवार से फुल सपोर्ट मिलेगा, पैसा आने की पूर्ण संभावनाएं हैं। धनु राशि, धनु राशि वालों के लिए आपके लिए आपका लग्नेश है गुरु और वो पूर्वाभाद्रपदा में जा रहा है, बहुत अच्छी स्थिति है और आपकी यात्राएं हो सकती हैं शुभ अब कार्य के लिए। आपकी पर्सनालिटी में निखार, आपके चेहरे पर तेज, आपका आकर्षण बढ़ेगा। अगर आप मीडिया में हैं, अगर आप ऐसे कामों में हैं जैसे सात्विक काम है कुछ, तो खूब सारे काम बनेंगे। माता पक्ष से खूब सहयोग, घर में सुख बढ़ेगा, वाहन वगैरह का, हेल्पर्स वगैरह का सुख मिलेगा और साथ साथ छोटे भाई बहनों से भी सहयोग मिलने वाला है आपको। मकर राशि, मकर राशि के लिए गुरु का पूर्वाभाद्रपदा में प्रवेश करना आपके लिए अत्यंत शुभ रहेगा। विदेश रिलेटेड काम बनेंगे जिनसे धन आएगा। आपके कुछ ऐसे काम हैं जो यात्राओं में होने वाले हैं तो उसमें थकन होगी, खर्चे होंगे, लेकिन पैसा आएगा। परिवार से सपोर्ट होगा, आपके प्रेम संबंधों से सपोर्ट होगा। आपकी अगर कोई वीज़ा वगैरह लगने की कोई अड़चने थी तो वो आप अभी पुश कीजिए, हो जाएगा। और आपके खर्चे हो सकते हैं परिवार पर।
कुंभ राशि, लग्न में गुरु है और पूर्वाभाद्रपदा नक्षत्र में आया, इसका मतलब आपकी शादी के योग पक्के हो गए। शादी के लिए आगे बढ़िए, परिवार से सपोर्ट रहेगा आपको और पैतृक संपत्ति से रिलेटेड विवाद या कोर्ट केसेस वगैरह इसमें भी काफ़ी राहत मिलेगी आपको। बोलने चालने का बिजनेस, कंसल्टेशन, काउंसलिंग, गाना बजाना, सिंगिंग, इन सब में भी आपको फ़ायदा मिलेगा। धन कमाएंगे आप दोनों तरफ से। आपके लिए गुरु का मतलब है धन, और धन जो है विशेष मात्रा में आपके पास आएगा। अपनी कोशिशें जारी रखिए। मीन राशि, मीन राशि के लिए आपके लग्नेश हैं गुरु और आपके दशम भाव के लग्न भाव के स्वामी हैं। पर्सनालिटी में निखार, अपनी कामों में निखार, कोई ज्वेलरी वगैरह के काम में है, सोने के काम में है, कोई मीडिया से रिलेटेड काम में है, अगर कोई ऐसे काम में है जिसमें सात्विकता है, ऐसे अध्यापक हैं, टीचर हैं, एस्ट्रोलॉजर हैं, कोई भी तरह का ज्ञान बांटते हैं, तो आपका काम बढ़ने वाला है। आप उसके लिए तैयार हो जाइए। लेकिन ये सब काम अगर आप विदेश में कर रहे हैं तो वहाँ पर ज़्यादा बढ़ेगा। यहाँ पर बढ़ाने के लिए आपको थोड़ा सा एक दो महीना रुकना पड़ेगा। उसके बाद आपके काम सुचारू रूप से चलना शुरू होने वाले हैं। एक बहुत अच्छी स्थिति में आप आने वाले हैं। मैं kaamini khanna बता रही थी गुरु के पूर्वाभाद्रपद नक्षत्र में प्रवेश करने का असर सभी राशि वालों पर। इसी तरह और भी कई चर्चाएं लेकर हाजिर होती रहूंगी। आज्ञा दीजिए, धन्यवाद और नमस्कार। God bless you, take care and good bye.